एक जनवरी 2022 से बदल जाएगा आपके online payment करने का तरीका, फॉर्मेट, क्योंकि आरबीआई ने एक स्ट्रिक्ट गाइडलाइन, एक स्ट्रिक्ट फॉर्मेट जारी किया है। उसी फॉर्मेट के अनुसार 1 जनवरी 2022 से आप online payment करेंगे और गूगल को एक खास एडवाइजरी जारी की है। तो क्या है वो नया फॉर्मेट, क्यों आरबीआई ने नया फॉर्मेट जारी किया और क्या है गूगल को वो खास इंस्ट्रक्शन, जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मेरा नाम है संतोष और आप देख रहे हैं khoji santosh। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज भाइयों चैनल को सब्सक्राइब करके अपने इस भाई को सपोर्ट करें। दोस्तों अगर आप online payment करने के आदी हैं, हर चीज का पेमेंट डिजिटल तरीके से यानी कि ऑनलाइन तरीके से करते हैं, तो आपको 1 जनवरी 2022 के बाद बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि online payment करने का तरीका फॉर्मेट अब बदलने वाला है। 1 जनवरी 2022 से ये फॉर्मेट बहुत बदल जाएगा, क्योंकि आरबीआई ने एक विशेष गाइडलाइन, एक स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दिया है गूगल को कि अब आपको नए फॉर्मेट से पेमेंट लेने होंगे। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं क्या है वो तरीका, क्या है फॉर्मेट। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब आप online payment करते हैं तो आपको अपने डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का नंबर नहीं डालना पड़ता है, एक्सपायरी डेट नहीं डालनी पड़ती है, वो बाय डिफॉल्ट आ जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ अपने सीवीवी नंबर इनपुट करने होते हैं और ट्रांजेक्शन को ओके करना होता है, और जैसे ही ओटीपी आता है आपको डाल के ट्रांजेक्शन को वेरीफाई करके ओके कर देना होता है। लेकिन दोस्तों 1 जनवरी 2022 के बाद अब ये फॉर्मेट बदल जाने वाला है, क्योंकि अब आपको हर एक ट्रांजेक्शन पर अपने कार्ड नंबर, अपने डिटेल्स, अपने कार्ड की एक्सपायरी डेट खुद मैनुअल तरीके से डालनी होगी, क्योंकि अब ये डिटेल्स गूगल सेव नहीं करेगा। क्योंकि आरबीआई ने खास इंस्ट्रक्शन जारी किया है कि अब आपको ये डिटेल्स सेव करने की अनुमति नहीं है। अब दोस्तों आप कहेंगे ये तरीका बदल क्यों रहा है, क्योंकि ये डेटा सुरक्षा को ध्यान में रख के किया गया है। क्योंकि आप जानते हैं कि हर बैंक की डिटेल्स, आपके अकाउंट नंबर, आपके debit card number, credit card number, expiry date, सब कुछ गूगल के पास होता है। कहीं ना कहीं ये खतरा होता है कहीं आपका डेटा लीक ना हो जाए। गूगल एक प्राइवेट कंपनी है और कुछ भी हो सकता है, आज के समय में किसी पर भरोसा करने लायक नहीं है। इसी वजह से आरबीआई ने एक विशेष गाइडलाइन जारी की है। 1 जनवरी 2022 से आप किसी भी भारतीय कंज्यूमर का कोई भी बैंकिंग डिटेल सेव नहीं कर सकते हैं। मतलब कि दोस्तों अगर आपको नया ट्रांजैक्शन करना है तो आपको हर ट्रांजैक्शन पे अपने डिटेल डालने होंगे मैनुअली तरीके से, तभी वो ट्रांजैक्शन आपका हो पाएगा। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दे, दोस्तों को शेयर कर दे और प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरह के नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।